नमस्कार मित्रों, आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। इस वैश्विक महामारी से अपने आप को बचाए रखें और न सिर्फ फिजिकल डिस्टेंस बल्कि सोशल डिस्टेंसिंग भी बनाए रखें। आज हम अपने इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे इंडियन रेलवे की कौन सी कौन सी स्कीम है इंडियन रेलवे मिनिस्ट्री की। इससे पहले कि हम स्कीम डिस्कस करें, मुझे एक घटना याद आ रही है इतिहास का। आज ही के दिन 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस का दिन था, यानी एट्थ ऑफ अप्रैल 1929 का था। इस दिन भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने मिलकर के दिल्ली में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में एक बम फोड़ा था। वो बम थी, बम बम जैसा नहीं था बल्कि फायर क्रैकर की तरह था, वो सिर्फ आवाज़ करता था। और उन्होंने बम फेंकते हुए नारा दिया था कि हमको बह, हमें, हमने ये बम इसलिए फेंका है जिससे कि बहरों को सुनाई पड़े, यानी बहरों को सुनने के लिए इन बमों की आवश्यकता है। इसलिए उन्होंने central legislative, central legislative assembly बम फेंका। बम फेंकने के समय जिन दो विधेयकों पर चर्चा हो रही थी, एक था उनमें से पब्लिक सेफ्टी बिल और दूसरा था ट्रेड डिस्प्यूट बिल। इन दोनों ही बिलों के विरोध में, यानी इन दोनों ही विधेयकों के विरोध में ये बम फेंका गया था। बाद में दोनों के दोनों भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त जी भागे नहीं वहाँ से, बल्कि पुलिस के हवाले कर दिया था। तो चलिए, स्वागत है आपका The Earth IAS channel में। और आज हमारा जो प्रमुख टॉपिक है वो है इंडियन रेलवे मिनिस्ट्री की अंतर्गत कौन-कौन सी स्कीम है। ये बात आप ध्यान रखें। यहाँ इन स्कीम से विशेषकर मेंस में कोई भी सवाल पूछे जाने की कोई संभावना नज़र नहीं आती है, क्योंकि ऐसी कोई भी स्कीम नहीं है जिसे हम मेंस लेवल तक लेके जाएं। हाँ, ऐसा हो सकता है कि बाई चांस अगर रेलवे से संबंधित कोई सवाल पूछा जाता है मेंस में, तो उन इनमें से किसी स्कीम का वहाँ जैसी भी आवश्यकता हो, यानी as it necessary it can be used in the mains answer writing, but it is specially designed for the prelims. Source मैं आपको बताते चलूँ, सोर्स के लिए P I B, the Economic Times, the Hindu और उसके बाद इंटरनेट का यूज़ किया गया है। तो चलिए आज हम इस लेक्चर में कौन-कौन से देखने वाले हैं। तो सबसे पहले है नंबर एक अवतरण। अवतरण का मतलब होता है परिवर्तन एक तरीके से। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है, यहाँ ट्रांसफॉर्मेशन से है अवतरण का। हालांकि अवतरण का मतलब, अ, अवतार से होता है, तो लेकिन अवतार का वो किसी दूसरे रूप में ही आता है, इसलिए यानी रूप चेंज होकर आता है। तो पहला है अवतरण, दूसरा है Yatri Mitra Sewa, तीसरा है Mission SATYANISHTHA, चौथा है राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोष यानी R R S K, पांचवा हम लोग देखेंगे SAMANVAY PORTAL, और उसके बाद देखेंगे IREPS अर्थात Indian railway e procurement services, उसके बाद देखेंगे रेलवे का मदद ऐप, उसके बाद SHRESTHA SUTRA, और फिर देखेंगे VIKALP, उसके बाद देखेंगे NIRVAN और SFOORTI, उसके बाद देखेंगे प्रोजेक्ट SAKSHAM और प्रोजेक्ट SWARN, और फिर देखेंगे ADARSH STATION SCHEME, SWACH RAIL SWACHH BHARAT। इसमें ADARSH STATION SCHEME और SWACH RAIL SWACHH BHARAT economic survey 1920 से लिया गया है। फिर देखेंगे national railway development project N R D P, और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो सबसे लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे वो स्ट्रेटजी के में भी काम आते हैं, और मेंस के आंसर राइटिंग में भी हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। तो वहाँ से सवाल पूछने की संभावनाएँ ज़्यादा हैं, तो कम से कम आप इन स्कीम्स का नाम ज़रूर याद रखें, क्योंकि कभी भी यूपीएससी पूछ लेता है, सिंपल ही पूछ लेता है कि इस स्कीम का संबंध किस मंत्रालय से है। विशेषकर एक्रोनिम वाली हैं, यानी जो संक्षिप्त रूप है उनका एक्रोनिम करके पूछ लेता है। तो चलिए सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं अवतरण की। अवतरण जो था ये एक इसको इस रूप में एनवाइसेस किया गया है, इस रूप से उद्देशित किया गया था कि भारतीय रेलवे का आमूलचूल परिवर्तन हो पाए, यानी रेडिकल चेंज इंडियन रेलवे में आए। और रेलवे के बजट 2016-17 में 2016-17 में रेलवे का बजट जब जारी किया गया था तो वो रेलवे का स्पेशल यानी अलग से जब तक रेलवे का बजट जारी किया जाता रहा वो 2016-17 तक ही था। इसके बाद 17-18 से रेलवे के बजट को आम बजट में विवेक देवराय कमेटी की सिफारिश पर मर्ज कर दिया गया था, मिला दिया गया था। तो तब इसमें कौन-कौन से मिशन शामिल किए गए, 2016-17 में इसको डिक्लेयर किया गया था अवतरण को, और इसमें सात मिशनों की बात की गई थी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी इसके कंपोनेंट पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए ज़रूर ध्यान रखें वो सात कंपोनेंट कौन से कौन से हैं। तो पहला है मिशन 25 टन। इसका उद्देश्य है रेवेन्यू को इंक्रीज करना। रेवेन्यू इंक्रीज कैसे होगा? कैरिंग कैपेसिटी को बढ़ा करके, यानी कि जो कैरिंग रेलवे की कैरिंग कैपेसिटी है, यानी सामान और यात्री ढुलाई की जो क्षमता है उसको बढ़ा करके रेवेन्यू को इंक्रीज करना, और कम से कम टेन टू ट्वेंटी परसेंट, दस से बीस परसेंट फ्राइट लोडिंग बढ़ा दी जाएगी। और जो फ्राइट लोडिंग बढ़ाने के लिए जिन वैगन्स का यूज किया जाएगा, जिन बोगियों का यूज किया जाएगा, उनका नाम है 25 टन एक्सल लोड वैगन, यानी कि 25 टन एक्सल लोड वैगन उनका यूज किया जाएगा। वर्तमान में साढ़े बाईस टन वाले लोड वैगन यूज करती है इंडियन रेलवे। उसके बाद है दूसरा mission zero accident. Mission zero यानी कि यह भी इसका अंतर्गत अवतरण के अंतर्गत एक मिशन है, दूसरा कंपोनेंट है इसका। इसके अंतर्गत दो काम कर रहा है, करेगा रेलवे, कर भी रहा है। Elimination of unmanned railway crossing, level crossing, यानी जहां भी मनुष्य नहीं रहता जिन क्रॉसिंग पर, उनको समाप्त करना, और train collision avoidance system install करना, यानी कि ट्रेन कॉलिशन को अवॉइड किया जाए, यानी कि ट्रेन की दुर्घटनाओं या टक्करों को अवॉइड किया जाए, उसके लिए एक सिस्टम और इंस्टॉल किया गया है, जिससे कि तेज़ी से होने वाले जो दुर्घटनाएं होती हैं, आमने सामने की टक्कर होती हैं, उनसे बचा जा सके। तीसरा घटक है मिशन पेस, यानी प्रोक्योरमेंट एंड कंजप्शन एफिशिएंसी। इस मिशन का उद्देश्य इंडियन रेलवे की प्रोक्योरमेंट मतलब खरीद, कंजप्शन और उपभोग, खरीद और उपभोग की जो प्रक्रियाएं हैं उनको सुधारना है, जिससे कि वस्तु और सेवाओं की जो गुणवत्ता है वो इंडियन रेलवे में सुधर पाए। चौथा घटक है मिशन रफ्तार। रफ्तार समझ में आ रहा होगा कि इसकी स्पीड, इसमें स्पीड की कुछ बात कही गई होगी, तो बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं।
इसमें कहा गया है कि जो फ्राइट ट्रेन की जो कैपेसिटी है उनको औसत रूप से डबल करने की बात कही गई है, यानी मिशन रफ्तार के जरिए जो मालगाड़ी है उनकी रफ्तार को दोगुना करने की बात है, और पैसेंजर ट्रेन की है और जो सॉरी जो सुपरफास्ट और मेल एक्सप्रेस ट्रेन है उनकी स्पीड में अभी जितनी है उसमें 25 किलोमीटर पर आवर की एडिशन और किया जाए और जोड़ा जाए। यानी अगर कोई रेल, अगर कोई पैसेंजर सॉरी सुपरफास्ट या मेल एक्सप्रेस कोई चलती है तो उसमें जैसे पचहत्तर पर चलती है तो फिर उसे सौ तक कर दिया जाए, जबकि मालगाड़ियों की स्पीड को दो गुना। इससे क्या होगा कि सामान और यात्रियों की आवाजाही तेज़ हो जाएगी, तो हम मिशन 25 टन जो है, जो पहला कंपोनेंट था Avataran का, उसमें और वृद्धि हो जाएगी, उसको हम अचीव आसानी से कर पाएंगे क्योंकि रेवेन्यू ज़्यादा मिलेगा ज़्यादा आवागमन से। उसके बाद है मिशन हंड्रेड। मिशन हंड्रेड का उद्देश्य है कि जो रेलवे स्टेशंस हैं, रेलवे स्टेशन के दोनों तरफ प्राइवेट फ्राइट टर्मिनल्स की स्थापना करना, यानी प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देना कुल मिलाकर के, जिससे कि क्या होगा कि प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन इंडियन रेलवे के कैरिंग कैपेसिटी ऑगमेंटेशन और एक्सपेंशन इन सब सभी में मदद कर सकता है प्राइवेट सेक्टर। इसलिए कम से कम सौ ऐसे टर्मिनल्स स्थापित किए जाएं प्रमुख रेलवे स्टेशनों के जरिए के किनारे, जहां के प्राइवेट सेक्टर खुले रूप में रेलवे में निवेश कर पाए। छठवां है मिशन बियॉन्ड बुक कीपिंग। इसका उद्देश्य यह है कि ऐसा ना करना पड़े कि रेलवे को सारे कागजात अपने किताबों में, कॉपियों में लिखने पड़े, बल्कि वो डिजिटली हो सारे काम और कोई व्यक्ति उनको इस्तेमाल कर सकता है एज ए इनपुट, तो वो आसानी से ऑनलाइन ट्रैक किए जा सकते हैं। इसलिए इसमें कुल मिलाकर के कागज़ पर बचाने का ध्यान दिया गया है। सातवां है मिशन कैपेसिटी यूटिलाइजेशन, यानी इसका अर्थ ये है कि इंडिया के इंडियन रेलवे के जितनी भी कैपेसिटी है उसकी कैपेसिटी का भरपूर हम लोग उपयोग उठा पाएँ, फुल उसका यूज कर पाएँ। क्यों? क्योंकि जो हम लोगों ने डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर डिस्कस किए थे उनके बन जाने पर, यानी वेस्टर्न डीएफसी और ईस्टर्न डीएफसी के बन जाने पर इंडियन रेलवे कैपेसिटी बढ़ जाएगी, तो हम उसको ठीक से यूटिलाइज कर पाएँ। ये इसका सातवां कंपोनेंट था जो अंतिम कंपोनेंट है Avataran का। तो इस प्रकार इन सात कंपोनेंट को याद रखें। फिर से देख लें एक बार कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले है मिशन 25 टन, दूसरा है मिशन जीरो एक्सीडेंट, तीसरा है मिशन पेस, चौथा है मिशन रफ्तार, पांचवा है मिशन हंड्रेड, छठवां है मिशन बियॉन्ड बुक कीपिंग और सातवां है मिशन कैपेसिटी यूटिलाइजेशन। चलिए बात करते हैं Yatri Mitra Sewa पर। Yatri Mitra Sewa एक सर्विसेज है जो रेलवे के द्वारा उपलब्ध कराई जा रही है। क्या, किस उद्देश्य के साथ, तो ध्यान रखें, with a view to provide support to old and differently abled passengers requiring assistant at the station, यानी उन व्यक्तियों को जो या तो विकलांग हैं या वृद्ध हैं, उनकी आवश्यकता को स्टेशन पर ध्यान ध्यान में रखते हुए Yatri Mitra Sewa को इंट्रोड्यूस किया गया है।
जब कोई व्यक्ति बुकिंग कर रहा होगा, या वो ओल्ड हो या विकलांग हो, तो बुकिंग करते समय वो इस Yatri Mitra Sewa का के लिए टिक कर सकता है और लाभ उठा सकता है और उसे स्टेशन पर व्हील चेयर, कंप्यूटर इत्यादि मिल सकते हैं। इसको Yatri Mitra Sewa को विशेषकर आईआरसीटीसी के द्वारा, यानी Indian Railway Commercial Tourism and Catering Services के द्वारा शुरू किया गया है। इसमें कुछ एनजीओ की भी सहायता ली गई है। ये मुख्य, मुख्य रूप से यात्री मित्र आपको जब बुकिंग करते हैं रिजर्वेशन के लिए तब आपको वहाँ इसका कॉलम ज़रूर दिखेगा। ये मुख्य रूप से बड़े-बड़े स्टेशन पर ही उपलब्ध हो पाएगी। अगला जो स्कीम है रेलवे की वो है Mission SATYANISHTHA। सत्यनिष्ठा जैसे लग रहा है बिल्कुल एथिक्स का मैटर है, तो बिल्कुल सत्यनिष्ठा के माध्यम से इंडियन रेलवे के कर्मचारियों, अधिकारियों और इंडियन रेलवे की पॉलिसी में एथिकल इशू को इंट्रोड्यूस करना है, यानी नैतिक मुद्दों को समाहित करना है, जिससे कि इंडियन रेलवे एक नैतिक सेवा भी, नैतिक रूप से सेवा प्रदान कर पाए। इसको लॉन्च किया गया था नेशनल रेल म्यूजियम नई दिल्ली में, नई, नई दिल्ली में ही है नेशनल रेल म्यूजियम, और इसको 27 अगस्त दो हज़ार, सॉरी, 27 जुलाई 2018 में लॉन्च किया गया था। आज एथिक्स, इंटीग्रिटी और प्रोबिटी यानी कि कुल मिलाकर सत्यनिष्ठा, ईमानदारी के जो इशू हैं वो पूरे के पूरे गवर्नेंस में, पूरे प्रशासन में ही एक चिंता का विषय है सबके लिए। इसी को एड्रेस करने के लिए, इन्हीं चिंताओं को दूर करने के लिए विशेषकर रेलवे क्षेत्र में ये Mission SATYANISHTHA लॉन्च किया गया है। Mission SATYANISHTHA के माध्यम से क्या किया जाएगा कि जो रेलवे के ऑफिसर्स हैं या कर्मचारी हैं उनमें हाई इंटीग्रिटी विकसित की जाएगी, उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। क्या क्या किया जाना है स्पेशली वो देख लेते हैं। प्रत्येक कर्मचारी को इस प्रकार से ट्रेंड किया जाएगा जिससे कि वो पब्लिक और पर्सनल लाइफ में एथिक्स की वैल्यू की आवश्यकता समझे, यानी कि नैतिक मूल्यों की क्या आवश्यकता है व्यक्तिगत और सार्वजनिक जीवन में कर्मचारी वो समझ पाए। दूसरा है to deal with ethical dilemma in life and public governance, यानी कि सार्वजनिक प्रशासन में और निजी जीवन में नैतिक दुविधाओं से वो जूझ पाए, या नैतिक दुविधाओं से वो का वो समाधान कर पाए, एथिकल डायलेमा से निपट पाए, इसको लिए, इसके लिए उसको ट्रेन करना। और दूसरी बात यह है कि जो इंडियन रेलवे की जो पॉलिसीज़ हैं उनमें क्या एथिकल स्टैंडर्ड अपनाए गए हैं उनको वो समझ पाए, जिससे कि और कर्मचारी उसको बनाए रखे अपने व्यवहार में। चौथा जो इसका उद्देश्य था वो ये है कि इंडियन रेलवे में अगर एथिकल इश्यूज ला दिए जाते हैं, अगर कोई व्यक्ति नैतिक हो जाता है तो अधिक काम कर पाएगा। इसलिए जो लोगों के अंदर आंतरिक जो संसाधन छुपे हुए हैं, किसी व्यक्ति के अगर सत्य, व्यक्ति सत्य हो जाता है, मूल्यों का सहारा लेता है, नैतिक रहता है, तो वो अधिक काम अधिक उत्साह के साथ कर पाता है। तो ये आंतरिक रिसोर्सेज हैं जिनका रेलवे इस Mission SATYANISHTHA के सहारे उपयोग कर पाएगा ठीक से।
फिर उसके बाद राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोष की चर्चा की गई है। ये 2017-18 में क्रिएट किया गया था। इसका जो शुरुआती फंड था वो एक लाख करोड़ है। हालांकि ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा क्रिएट किया गया है, रेलवे के लिए विशेषकर किया गया है, तो हम इसे जस्ट अभी बाद में और देखने वाले हैं। अगला जो स्कीम है रेलवे का वो है Rail MADAD APP. इस मदद की फुल फॉर्म है mobile application for desired assistance during travel. इसके माध्यम से क्या है कि यदि किसी पैसेंजर को ट्रैवल के दौरान कोई प्रॉब्लम आती है तो इस रेल मदद पर वो अपनी शिकायत दर्ज करा सकता है और वो उसको मदद मिल जाएगी। यह रेलवे के railway passenger grievance redressal and management system का हिस्सा है। अगली स्कीम है VIKALP। VIKALP को इंग्लिश में अगर कहें तो इसका मतलब है ऑप्शन, यानी जैसे मान लीजिए ये किससे संबंधित है ये समझिए। जैसे मान लीजिए कि आपकी, आपने ट्रेन की बुकिंग की, ट्रेन की बुकिंग की, लेकिन उसमें एक और ऑप्शन अब स्कीम जो लॉन्च की गई है तब से इसमें एक ऑप्शन और मिलेगा कि यदि आपकी ट्रेन सही टाइम पर नहीं आती है या जिस टाइम पर है उस टाइम पर नहीं पहुंच पाती है और आप चाहते हो कि उस ट्रेन के टाइम के आगे जाकर के विद इन ट्वेल्व आवर्स में कोई और ट्रेन आए तो आप उसमें आपको सीट मिल जाए, या ऐसे कहें, ऐसे समझें कि आपकी जो ट्रेन है, आप जिसमें चाहते हैं उसमें आपको वेट लिस्टेड किया गया है, आपको कंफर्म सीट नहीं मिली है, तो अगले जो बारह घंटे में कोई ट्रेन होगी तो उसमें आपको अकोमोडेशन यानी कि सुविधा दे दी जाएगी बैठने की, कंफर्म कर दी जाएगी आपको टिकट को। तो यदि आप बुकिंग के दौरान ये चुनते हैं तो आपको नेक्स्ट ट्रेन में भेज दिया जाएगा, जिससे कि आप सही समय पर अपने स्थान पर पहुंच पाएंगे और आपसे कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज इसके लिए बिल्कुल भी नहीं लिया जाएगा। तो VIKALP scheme wait listed passenger के लिए विशेषकर लाई गई है, जिससे कि उनको वेट ना करना पड़े ज़्यादा, या उस ट्रेन में जगह नहीं है तो दूसरी में वो जा सकते हैं। अगली स्कीम है clone train service. Clone, clone का मतलब होता है हूबहू वैसा ही, ट्रेन शेयर सर्विस मतलब रेल सुविधाएं, यानी उन रेलवे रूट्स पर जहां हाई डिमांड है, हाई डिमांड है किसकी, रेलवे सेवाओं की, विशेषकर पैसेंजर्स के लिए, जहां हाई डिमांड है पैसेंजर्स के लिए, आ, कुल मिलाकर के रेल, रेलवे की सुविधाओं, रेलवे की सुविधाओं की जहाँ डिमांड ज़्यादा है यात्रियों के द्वारा, उन रूट्स पर जो शेड्यूल्ड ट्रेन है, जैसे मान लीजिए कोई शेड्यूल्ड ट्रेन ऑलरेडी पहले से है, वो सात बजे निकल गई, फिर दूसरी आठ बजे निकलेगी, तो बीच में और ट्रेन चलाई जाए जिससे कि यात्री अपने समय पर स्थान पर पहुंच पाए, डेस्टिनेशन पर पहुंच पाए और वो वेटिंग ना करनी पड़े उसे। इसलिए क्लोन ट्रेन सर्विस चलाई गई है, यानी बीच में और ट्रेन चला दी जाए जिससे कि वो उन यात्रियों को ले जा पाए जो अपनी ट्रेन पर टाइम पर नहीं पहुंच पाए थे किसी भी समय से। उसके बाद अभी हम देख रहे थे R R S K यानी राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोष, इसको रेलवे सेफ्टी फंड भी कहा गया है।
इसके माध्यम से क्या किया जाएगा, रेलवे के सेफ्टी के जितने भी डायमेंशन हो सकते हैं, कौन-कौन से, जैसे पुल बनाना या उनमें सुधार करना, रेलवे का आसपास जो लोग हैं उनका रिहेबिलिटेशन करना, और कहीं ट्रेन, कहीं ट्रेन ख़राब ना हो, पटरी ख़राब ना हो, अन्य विभिन्न प्रकार के मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इशू हैं, तो इन सब की वजह से रेलवे एक्सीडेंट ना हो, दुर्घटनाएँ ना हो, इसलिए इस रेलवे या रेल सेफ्टी फंड को स्थापित किया गया है। ये एक नॉन लैप्सेबल फंड है। नॉन लैप्सेबल फंड का मतलब होता है कि इसमें जो पैसा है वो एक वित्त वर्ष में समाप्त नहीं होगा, यानी एक फाइनेंस ईयर में ही समाप्त नहीं होगा, बल्कि अगली फाइनेंस ईयर में भी इसको कैरी किया जा सकता है। इसे 2017-18 में क्रिएट किया गया, जैसा अभी बताया था, एक लाख इसका, एक लाख करोड़ इसका प्रारंभिक फंड है। और ये तब से क्रिएट किया गया है क्योंकि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने इसलिए क्रिएट किया है क्योंकि 2017-18 में रेलवे बजट को सामान्य यानी आम बजट में मिला दिया गया है, इसलिए इसे फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत क्रिएट किया गया है। रेलवे से संबंधित है लेकिन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने क्रिएट किया गया है, फाइनेंस मिनिस्ट्री क्रिएट किया है। इसमें पैसा कहाँ से आएगा? यानी रेल सेफ्टी फंड में पैसा सेंट्रल रोड फंड से आएगा। और सेंट्रल रोड फंड में पैसा कहाँ से आता है? सेंट्रल रोड फंड में पैसा जो आता है वो डीजल पर सेस लगा के और पेट्रोल पर सेस लगाने से आता है, उपकर लगाने से आता है। जो रेलवे सेफ्टी फंड है या रेल सेफ्टी फंड है, एक अनिल काकोदकर कमेटी बनाई गई थी। अनिल काकोदकर कमेटी की सिफारिश पर ही इस फंड को स्थापित किया गया है। मैं आपको बताते चलूँ कि जो अनिल काकोदर काकोदकर थे वो एटॉमिक एनर्जी कमीशन के भूतपूर्व चेयरमैन थे, अध्यक्ष थे। और ये भी समझ लें आप कि इन स्कीम्स में से मेंस में शायद ही कोई स्कीम पूछी जाएगी, ये प्रीलिम्स के लिए स्पेशली डिजाइन है, क्योंकि इसी हिसाब से ये सारे इसमें इंफॉर्मेशन टाइप है, इसमें कोई एनालिसिस हमको नहीं दिखता है, इसलिए प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से इसको ज़रूर पढ़ें। उसके बाद है ऑपरेशन स्वर्ण। तो स्वर्ण का मतलब होता है एकदम सोना, चमकना, यानी कुल मिलाकर के जो शताब्दी और राजधानी ट्रेन है उनकी सेवाओं को इम्प्रूव करने के लिए प्रोजेक्ट या ऑपरेशन स्वर्ण चलाया गया है। इसके माध्यम से इन ट्रेन्स में 10 की एरिया पर यानी 10 मुख्य क्षेत्रों में सुधार करने की बात कही जाएगी, सुधार किया जाएगा। पंक्चुअलिटी यानी ये ट्रेन यानी शताब्दी राजधानी ट्रेन समय पर पहुँचे, सफाई का ध्यान रखा जाए। दूसरा, तीसरा उनमें आ, कोई भी इधर उधर से कॉल्यूशन ना हो पाए। उसके बाद कोच का इंटीरियर अच्छा हो, टॉयलेट्स वगैरह सब, केटरिंग सर्विसेज अच्छी हो, स्टाफ का बिहेवियर अच्छा रहे, सिक्योरिटी उपलब्ध रहे, एंटरटेनमेंट भी रहे उसमें, और वहाँ वो रेगुलर फीडबैक भी रेलवे को दे पाएँ। अब उसके बाद स्कीम है अगली निर्वाण। तो निर्वाण आप लोगों ने पढ़ा होगा जैन धर्म और बौद्ध धर्म में। निर्वाण एक ऐसी स्थिति है जहाँ व्यक्ति सभी समस्याओं से मुक्त हो जाता है। तो रेलवे ने भी ऐसे निर्वाण नाम से एक स्कीम लाई है, लाया है, जिसका उद्देश्य ही यह है कि यात्रियों की ग्रीवेंस को एड्रेस किया जा सके, यानी कि ग्रीवेंस रेड्रेसल पोर्टल है एक, यानी एक ऑनलाइन पोर्टल है जिसके माध्यम से शिकायतों को दूर करने की बात कही गई है।
और ये ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि यह ऐसा फर्स्ट आईटी एप्लीकेशन है, यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का ऐप है जो रेल क्लाउड पर सबसे पहले उपलब्ध किया गया था या लॉन्च किया गया था। रेल क्लाउड क्या है? रेल क्लाउड यानी जहां रेलवे का सारा डाटा उपलब्ध होता है, उपलब्ध है, उसको ओपन सोर्स क्लाउड को रेल क्लाउड कहते हैं। जैसे कि जनरली होता है, आप अपने मोबाइल में देखते होंगे कि इस डाटा को क्लाउड में फीड करें या गूगल क्लाउड में फीड करें, तो मतलब गूगल का जितना भी डाटा होगा उसे सब एक्सेस कर सकते हैं वहाँ से। तो क्लाउड पर ज़्यादा फीड करने से नुकसान ये हो सकता है कि आपके फ़ोटो वगैरह, आपकी पर्सनल आईडी चोरी हो सकती है, इसलिए क्लाउड का उपयोग बहुत कम करें आप लोग तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके माध्यम से करना क्या है कि कोई भी ऐसा, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि यदि कोई अभी जो सेवा दे रहा है या कोई भूतपूर्व जो कर्मचारी था उसके, उससे उसने सेवा दी है, अगर कोई प्रॉब्लम हुई है उससे, तो उस समय उसकी समस्याओं को हम लोग इस पोर्टल पर डाल सकते हैं, NIRVAN पोर्टल पर, और रेलवे उसका समाधान करने की कोशिश करेगा। अगली स्कीम है SHRESTHA। तो SHRESTHA के माध्यम से करना यह है कि रेलवे में जिन भी टेक्नोलॉजीज़ की भविष्य में आवश्यकता है, जिन भी प्रौद्योगिकियों की आवश्यकता है भविष्य में, उन पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट का ये ऑर्गेनाइजेशन है। यानी कि SHRESTHA एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके माध्यम से रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया जाएगा। किसमें किया जाएगा? रेलवे में जिन टेक्नोलॉजी की भविष्य में आवश्यकता होगी उन टेक्नोलॉजीज़ में। फिर अगला है SUTRA। तो एक, एक संस्थान है, एक स्पेशल यूनिट है। इसके माध्यम से क्या किया जाएगा? इसके माध्यम से ट्रांसपोर्टेशन में रिसर्च की जाएगी और उसका एनालिटिक्स यानी कि विश्लेषण भी किया जाएगा। उसके बाद है अगला जो स्कीम है वो है संपर्क समन्वय एंड संवाद। ये क्या है कि इसके माध-, इसके माध्यम से क्या है कि जब हमको न्यू इंडिया प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया था मोदी के द्वारा, तो वो था 2022 तक। तो रेलवे भी न्यू इंडिया के अनुरूप हो, यानी ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने इसको ऑर्गेनाइज किया था। ये एक कॉन्क्लेव था एक, एक प्रकार से, जिसमें न्यू रेलवे न्यू इंडिया 2022 विजन को डिस्कस किया गया था। इसके माध्यम से करना क्या था, जो पुरानी जो पुराने तरीके से जो रेलवे सेवाएं उपलब्ध कराता था, उन सेवा, उन पुराने तरीकों से उठ करके नए विचारों को ला करके, नए सॉल्यूशंस उपलब्ध करा करके समस्याओं को समाप्त करना था इसके माध्यम से। इन सब की इस पर चर्चा की गई थी। तो अगर आपसे पूछा जाएगा संपर्क समन्वय और संवाद का संबंध किस मंत्रालय से है, या जो ऐसा कौन कॉन्क्लेव था जिसको हाल ही में आयोजित किया गया तो किस मंत्रालय से है, तो रेलवे से था। आप लोग इतना ही समझिए यहाँ। उसके बाद है प्रोजेक्ट SAKSHAM। देखो SAKSHAM का मतलब होता है कैपेबल, किसी को क्षमतावान बनाना। तो रेलवे मिनिस्ट्री में भी कुछ ऐसा ही होगा। इसके माध्यम से करना क्या है, ये एक कॉम्प्रिहेंसिव ट्रेनिंग प्रोग्राम है, एक व्यापक प्रशिक्षण कार्यक्रम है जो इंडियन रेलवे मिनिस्ट्री के द्वारा या इंडियन रेलवे के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। इसके माध्यम से किया क्या जाएगा, जो रेलवे के जो एम्प्लॉय हैं उनकी स्किल को अपग्रेड किया जाएगा और उनका ज्ञान में वर्धन किया जाएगा, यानी स्किल को और नॉलेज को अपग्रेड किया जाएगा। इसके माध्यम से क्या होगा, इसके माध्यम से क्या किया जाएगा कि एक सप्ताह की ट्रेनिंग दी जाएगी उस कर्मचारी, उन कर्मचारियों को जो रेलवे में लगे हुए हैं, जिससे कि वो अपने क्षेत्र में बेहतर निष्पादन कर पाएँ।
ये सारा का सारा काम किया जाना था एक साल के अंतर्गत, लेकिन अभी भी चलता रहता है ये। प्रोजेक्ट सक्षम के नाम के नाम से ही कुछ अन्य स्कीम भी अन्य मंत्रालयों की हैं, तो वो ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि कभी भी पूछा जा सकता है प्रोजेक्ट सक्षम किसी भी संबंध में। 2017 में एक बार यूपीपीसीएस में पूछा था प्रोजेक्ट सक्षम, तो वो फाइनेंस मिनिस्ट्री का पूछा था जीएसटी से संबंधित। यहाँ प्रोजेक्ट सक्षम एक रेलवे का भी है, उसके बाद एचआरडी का भी है, इसके बाद रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री का भी है। तो हम वो देख लेते हैं सिमिलर नेम के साथ कौन कौन से प्रोजेक्ट सक्षम है। तो एक प्रोजेक्ट सक्षम लॉन्च किया था रेलवे मिनिस्ट्री ने, वो हमने देखा, उसमें स्किल और नॉलेज को अपग्रेड करना था कर्मचारियों की। दूसरा प्रोजेक्ट सक्षम है एक इसी नाम से, वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इसके माध्यम से क्या करना था कि एक न्यू इनडायरेक्ट टैक्स नेटवर्क का सिस्टम विकसित करना था। यानी जो जीएसटी को जब हम रोल आउट किया करना था, रोल आउट हमने किया था एक जुलाई 2017 से, तो उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी। तो प्रॉब्लम्स उन समस्याओं को समाधान करने के लिए, क्योंकि सर्वर एक साथ काम नहीं कर पा रहा था इंडियन रेलवे का, सॉरी फाइनेंस मिनिस्ट्री का, तो फाइनेंस मिनिस्ट्री के सर्वर नेटवर्क को मजबूत करने के लिए इस प्रोजेक्ट सक्षम को लाया गया था। ये प्रोजेक्ट सक्षम किसके अंतर्गत लाया गया है फाइनेंस मिनिस्ट्री में? Central board of excise and custom का, यानी जो सीबीईसी है उसके तहत ये प्रोजेक्ट सक्षम फाइनेंस मिनिस्ट्री ने चलाया था, विशेषकर जीएसटी के नेटवर्क को मजबूत करने के लिए, सेवाएं अच्छे से मिल पाएँ। अगला है सक्षम के नाम से ही दूसरा, इसका मतलब है संरक्षण क्षमता महोत्सव। ये क्या है, पेट्रोलियम में जो ministry of petroleum and natural gas है, गैस है उसके द्वारा ये लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य ये था कि हम ध्यान केंद्रित करके ईंधन को बचा पाएँ, इस प्रकार से जो पीपल सेंटर की एक्टिविटीज़ हैं उनको बढ़ावा दें, यानी लोगों को जागरूक कराएँ जिससे कि वो फ्यूल को बचाएं। इस प्रोजेक्ट सक्षम का जो petroleum and natural gas ministry ने लॉन्च किया था, इसका यही उद्देश्य था कि लोग ईंधन को बचाएं और इस प्रकार की गतिविधियां ये नेचुरल गैस और पेट्रोलियम वाला जो मिनिस्ट्री है ये इसको करता रहता है, साल भर करता रहता है। ऐसा ही एक ministry rural development project Saksham ये भी लॉन्च किया है। इसके माध्यम से क्या करना है कि एक ट्रेनिंग मॉड्यूल तैयार करना है जिससे कि जो दूर दराज के एरिया हैं, जो फार फ्लंग रीजन है या रिमोट एरियाज़ हैं, उनमें रिमोट सेंसिंग और जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम यानी जीआईएस, रिमोट सेंसिंग यानी दूर संवेदन और जीआईएस यानी जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, इसके माध्यम से उन दूर दराज के एरियाज़ के बारे में प्लानिंग की जा सके। तो यानी कि कुल मिलाकर के उन क्षेत्रों की क्षमताओं में वृद्धि हो सकेगी। अगर हम वहाँ प्लान तरीके से विकास करेंगे तो उन क्षेत्र उन क्षेत्रों की क्षमताओं में यानी कैपेसिटी में बिल्डिंग बिल्ड हो पाएगी उनकी वहाँ। ऐसा ही एक एचआरडी मिनिस्ट्री ने सक्षम स्कॉलरशिप स्कीम लॉन्च की थी। इसका उद्देश्य ये था कि जो वीकर सेक्शन है समाज के या फिर जो विकलांग व्यक्ति हैं उनको डिप्लोमा और डिग्री लेवल तक टेक्निकल एजुकेशन उपलब्ध कराने में सहायता करना था इसके माध्यम से। अब देखते हैं रेलवे का अगला SAMANVAY PORTAL. SAMANVAY PORTAL, समन्वय का मतलब होता है इंग्लिश में कोऑर्डिनेशन।
इसके माध्यम से क्या होगा कि मान लीजिए कि किसी राज्य विशेष में रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत विकसित नहीं है, तो कौन-कौन से पेंडिंग काम पड़े हुए हैं, इस बात के लिए रिपोर्ट करेंगे। इस बात की जो राज्य सरकार होगी वो रिपोर्ट करेगी किसको, उस क्षेत्र के मैनेजर को। यानी कोई भी अगर वहाँ जो मैनेजर होगा उनके लिए ये बताएगी, अ, बत-, रेलवे वगैरह को कि ये यहाँ यहाँ काम बचा हुआ है तो आप ये काम कर दीजिए। तो यानी सब लोग का समन्वय हो पाएगा उस रेलवे के क्षेत्र में। अब देखते हैं smart freight operation optimization and real time information and SFOORTI app. SFOORTI app की फिर से एक बार देख लें कि क्या फुल फॉर्म है, smart freight operation optimization and real time information. इसके माध्यम से क्या होगा कि जो फ्राइट मैनेजर हैं, फ्राइट मैनेजर्स को, अ, फ्राइट मैनेजर्स अपना काम बेहतर कर पाएँ। समझ देख लेते हैं, which provides features for monitoring and managing freight business using geographic information system view and dashboard. यानी कि ये उनके लिए विकसित किया गया है कि उन मैनेजर्स के लिए जो फ्राइट सेवाओं में लगे हुए हैं, यानी जो माल की ढुलाई की सेवाओं में है रेलवे की में, उनके लिए स्पेशली ये डिजाइन किया गया है स्फूर्ति ऐप को। अब देखते हैं प्रमुख पॉइंट कौन-कौन से हैं, तो ये आप समझ लें। सबसे पहला पॉइंट है ये है, यानी The Earth IAS team की तरफ से सबसे पहला पॉइंट ये है प्रीलिम्स के हिसाब से कि विश्व का सेकंड बिगेस्ट यानी सबसे बड़ा, सबसे दूसरा सबसे बड़ा जो <clears throat> फ्राइट ट्रेन्स के लिए ऑपरेशन कंट्रोल सेंटर है, यानी world's second biggest operation control centre for freight trains, ये प्रयागराज में विकसित किया जा-, गया है। किसने विकसित किया है? वही dedicated freight corridor corporation of India limited यानी D F C C I L, जो 2006 में सेटअप की गई थी। हम लोगों ने कल की वीडियो में इसको देखा था। ये कि ये क्या करेगा, ये करेगा ये जो ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर पर जो फ्राइट सर्विसेज चालू की जाएंगी उनको कोऑर्डिनेट करेगा। उसके बाद अमिताभ कांत पैनल का भी जिक्र आता है। ये रेलवे मिनिस्ट्री के द्वारा, आ, गठित किया गया है, जिसका उद्देश्य यह निरीक्षित करना है, यानी ये ओवरसी करना है कि प्राइवेट सेक्टर की एंट्री को कैसे बढ़ावा दिया जाए और प्राइवेट सेक्टर 150 ट्रेन के डेवलपमेंट में और 50 रेलवे के स्टेशन में कैसे वैश्विक मानकों के मानकों के अनुरूप काम कर पाएगा। तो अमिताभ कांत पैनल का उद्देश्य प्राइवेट सेक्टर की एंट्री को लेकर के विचार करना है। उसके बाद है अगला point Tejas express. Tejas express Bharat की पहली प्राइवेट ट्रेन है। तो मैंने जैसे मैंने कल की वीडियो में बताया था, तेजस एक्सप्रेस जो ट्रेन है वो एक्चुअल में वो वैसी प्राइवेट ट्रेन नहीं है कि किसी निजी व्यक्ति या किसी निजी कंपनी चलाई हो। ये रेलवे की ही एक आर्म है, यानी रेलवे की ही एक कंपनी है जिसका नाम है Indian railway commercial tourism and catering. तो I R C T C के द्वारा चलाई गई हैं ये दो तेजस ट्रेन है। पहली तेजस ट्रेन लखनऊ दिल्ली और लखनऊ कॉरिडोर पर चलेगी, दूसरी अहमदाबाद मुंबई कॉरिडोर पर चलेगी। तो ये बात ध्यान रखें, तेजस एक्सप्रेस जो है वो भारत की प्राइवेट ट्रेन है, लेकिन I R C T C के द्वारा चलाई जा रही है, जो रेलवे मिनिस्ट्री के अंतर्गत ही आता है। उसके बाद देखते हैं कि ऑपरेटिंग रेशियो, हालांकि मैंने कल की वीडियो में बताया था, लेकिन फिर भी एक बार और समझ लें। ऑपरेटिंग रेशियो का मतलब है कि रेलवे सौ रुपये कमाने के लिए कितने रुपए खर्च कर देती है। यानी जो प्रचालनात्मक जो अनुपात है उसका मतलब होता है कि रेलवे सौ रुपये कमाने के लिए कितने रुपये खर्च करती है। तो जो वर्तमान में है, यहाँ करेंसी लग गया गलती से, इट इज़ करेंटली है। तो जो वर्तमान में है, वर्तमान फाइनेंशियल ईयर <clears throat> जो फिलहाल 2019-20 अब तो ख़त्म हो गई है, एक अप्रैल को इकतीस मार्च ख़त्म हो गई, एक अप्रैल से 2020-21 फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो गई, क्योंकि भारत की जो फाइनेंशियल ईयर है वो एक अप्रैल से इकतीस मार्च चलती है। तो जो जस्ट अभी फाइनेंशियल जो previous year previous financial year थी 2019-20 में, तो उसमें ऑपरेटिंग रेशियो इंडियन ट्रेन का या इंडियन रेलवे का वो 96 परसेंट था। इसका मतलब है कि सौ रुपये कमाने के लिए भारतीय रेलवे को छियानवे रुपये खर्च करने पड़ते थे, अर्थात चार रुपये की ही बचत हो पाती थी। सीएजी की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि 2017-18 में जो रेलवे का ऑपरेटिंग रेशियो था वो 98.44 परसेंट था, जो पिछले 10 सालों में सबसे ख़राब स्तर का था। अब देखते हैं कि इंडियन रेलवे के द्वारा जो पैसेंजर का जो फेयर है उनका रेशनलाइजेशन करने की बात समय समय पर उठती रहती है, यानी जो यात्री किराया है उनको तार्किक किया जाए, उनको समुचित रूप से स्थापित किया जाए। तो क्यों आ, क्यों बढ़ाना चाहता है रेलवे किराया, क्यों रेलवे अपने किराए में, यात्री किराए में वृद्धि करना चाहता है? एक तो इसलिए क्योंकि यात्री हमें, यात्री जो ट्रेन होती हैं रेलवे की वो अक्सर वो घाटे में है। जो मालगाड़ी होती हैं, मालगाड़ी ही बस ज़्यादातर रेवेन्यू उपलब्ध कराती हैं रेलवे को, पैसेंजर ट्रेन रेवेन्यू उपलब्ध नहीं करा पाती हैं। तो इससे क्या होता है, रेलवे के पास उतना फंड नहीं हो पाता है। तो पहला उद्देश्य तो ये है कि जो रेलवे स्टेशन है या पूरी की पूरी रेलवे है उसका मॉडर्नाइजेशन, आधुनिक आधुनिकीकरण किया जाए, क्योंकि पैसा होगा तभी सब कुछ हो पाएगा। उसके बाद क्या है कि जो पैसेंजर अमेनिटीज़ होती हैं, यानी जो यात्री सुविधाएं होती हैं रेलवे स्टेशन पर और ट्रेन्स में, उनको विस्तारित किया जाए, यानी to expand passenger amenities and facilities at railway station and trains. और क्या है, जो सातवां वेतन आयोग लग गया है, सेवन्थ पे कमीशन लग गया है, तो उस पर इंडियन, उसके कारण इंडियन रेलवे के कर्मचारियों का वेतन बढ़ गया है, उससे इंडियन रेलवे पर बोझ पड़ा है। तो उसके बोझ से पार पाने के लिए, यानी to overcome the burden of seventh pay commission on I R, I R मतलब इंडियन रेलवे, यानी सेवन्थ पे कमीशन की के कारण जो बोझ, वित्तीय बोझ बढ़ा है, उस उसको भी संभाल पाए रेलवे, इसलिए यात्री किरायों को बढ़ाने की बात की जा रही है। इससे पहले 2014-15 में इसको बढ़ाया गया था, यानी कि रिवाइज किया गया था इन फेयर्स को। तब उद्देश्य था कि फ्यूल एडजस्टमेंट कंपोनेंट, यानी कि इंडियन रेलवे में जो फ्यूल लगाया गया था वो फ्यूल थोड़ा महंगा था, यानी फ्यूल ज़्यादा रिफाइन था, इसलिए तब किराया बढ़ाया था, क्योंकि कीमत ही, फ्यूल की कीमत ही यानी ईंधन की कीमत ही बढ़ गई थी। तो फ्यूल एडजस्टमेंट कंपोनेंट के रूप में, यानी कि ईंधन समायोजन घटक के रूप में वो यात्री किराए बढ़ाए गए थे।
Indian railway institute of financial management यानी I R I F M, ये हैदराबाद में स्थापित किया गया है। इसके माध्यम से इंडियन रेलवे के फाइनेंशियल सिस्टम मैनेजमेंट में, यानी यानी financial management of Indian railway, इस क्षेत्र में, यानी कि कुल मिलाकर के भारतीय रेल के वित्तीय प्रबंधन के क्षेत्र में प्रोफेशनल ट्रेनिंग प्रदान की जाएगी इस हैदराबाद में, जहां क्या स्थापित किया गया है, Indian railway institute of financial management. उसके बाद है एक silver line project. Silver line project Kerala में स्थापित किया जा रहा है। केरला गवर्नमेंट ने कहा था कि हमारे यहाँ कुछ मेजर जो टाउन और सिटी हैं उनको जोड़ने के लिए सेमी हाई स्पीड ट्रेन चाहिए, तो रेलवे ने इसे अप्रूवल दे दिया है। और ये ट्रेन भारतीय इंडियन रेलवे के नेटवर्क पर नहीं चलेंगी, बल्कि इनका अपना एक ट्रैक होगा, यानी their own track they will run, ये अपने अपने ही ट्रैक पर चलेंगे, इनके अलग से ट्रैक बनाया जाएगा। सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट ध्यान रखें इस बात को। भारत में स्वच्छ भारत अभियान 2 अक्टूबर 2014 को गांधी जयंती में शुरू किया गया था। दो दो अक्टूबर 2019 को भारत को टोटल ओडीएफ यानी ओपन डेफिकेशन फ्री घोषित कर दिया है। बिल्कुल खुले से खुले में शौच से मुक्त भारत को 2 अक्टूबर 2019 को मुक्त कर दिया है, घोषित कर दिया है। बजट के अनुसार भी और इकोनॉमिक सर्वे भी ये बताता है। <clears throat> इसी कड़ी में कि इंडियन रेलवे को भी स्वच्छ बनाया जाए तो 2 अक्टूबर को ही 2014 में स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत रेलवे ने भी एक अभियान लॉन्च किया था, जिसका नाम है स्वच्छ रेल स्वच्छ भारत, यानी स्वच्छ रेल स्वच्छ भारत। इसके बाद इसका एक ही उद्देश्य था कि जो इंडिया रेलवे के जो स्वच्छता के मानदंड हैं उनको लगातार सुधारा जाए और रेलवे और स्टेशन और ट्रेन्स में उनमें क्लीनलीनेस रखी जाए, यानी कि स्वच्छता हमेशा रखी जाए। उसके बाद जो अगला कंपोनेंट है वो है ADARSH STATION SCHEME. तो ADARSH STATION SCHEME के ADARSH STATION SCHEME के अंतर्गत जो प्रमुख बड़े-बड़े रेलवे स्टेशन हैं उनको मॉडर्नाइज और अपग्रेड किया जा रहा है। इस स्कीम को लागू कर रहा है स्पेशल पर्पज व्हीकल, जिसका नाम क्या है, Indian railway station development corporation यानी I R S D C. ये पीपीपी मोड पर यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर विकसित कर रहा है, यानी कि इसमें इंडियन रेलवे के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर के लोग भी इसमें सहायता देंगे। ये जो एस पी वी है यानी स्पेशल पर्पज व्हीकल क्या होता है मैं समझा चुका हूँ कल की वीडियो में। Indian railway station development corporation है, ये इंडियन रेलवे की ही कंपनी है, लेकिन ये आदर्श स्टेशन बनाने के लिए यानी कि मॉडल स्टेशन समझो, इंग्लिश में मॉडल स्टेशन, यानी एकदम जो वर्ल्ड लेवल के स्टेशन होते हो या सफाई वगैरह सब कुछ हो, उनको मॉडर्नाइज करना, वाईफाई लगाना, कोई भी वहाँ दिक्कत नहीं हो। अगला जो कंपोनेंट है वो है नेशनल रेलवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट यानी N R D P, जो हम लोगों ने अभी शुरुआत में देखा था कि क्या क्या देखेंगे हम लोग वहाँ। तो इसे 2002 में शुरू किया गया था अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल में। इसमें मुख्य रूप से तीन कंपोनेंट पर फोकस किया गया है। तो पहला कंपोनेंट था गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट, ध्यान रखें एक रोड सेक्टर में था गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट, वो एन एच डी पी के अंतर्गत था, नेशनल हाईवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट। और ये जो रेलवे का गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट है वो नेशनल रेलवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के अंतर्गत है, ठीक है। एन एच डी पी को 1998 में स्टार्ट किया गया था, ये 2002 में स्टार्ट हुआ है। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट के तहत क्या करना था, दिल्ली, कलकत्ता, चेन्नई और मुंबई यानी वही चार प्रमुख शहरों को, चार प्रमुख शहरों के बीच में जो रेलवे का रूट है उस रेलवे के रूट को या रेलवे नेटवर्क को और मजबूत करना था। और दूसरे कंपोनेंट के रूप में, यानी N R D P के तीन कंपोनेंट हैं, नेशनल रेलवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तीन कंपोनेंट हैं, तीन घटक हैं। तीन में से पहला है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो रेलवे नेटवर्क है उसको मजबूत करना। दूसरा घटक है कि चार बड़े जो महासेतु हैं या बड़े बड़े पुलों का निर्माण करना। तो वो चार ब्रिज कौन कौन से हैं? तो दो गंगा नदी पर हैं, एक ब्रह्मपुत्र और एक कोसी। गंगा नदी पर एक है पटना के समीप दीघा सोनपुर, और दूसरा है मुंगेर और खगड़िया, और तीसरा है ब्रह्मपुत्र नदी पर डिब्रूगढ़ के निकट बोगीबील ब्रिज, और चौथा है निर्मली भयतियाही कोसी नदी पर। और इसका जो तीसरा कंपोनेंट था इसी नेशनल रेलवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का, वो है स्पीडी कनेक्टिविटी टू पोर्ट्स, यानी कि बहुत तेज़ गति के साथ बंदरगाहों से लिंक स्थापित हो पाए रेलवे का। ये इसका तीसरा कंपोनेंट था। तो फिर से देख लें इसके तीन कंपोनेंट कौन कौन से हैं। यानी नेशनल रेलवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट दो हज़ार दिसंबर 2002 में स्टार्ट किया गया था। इसके तीन कंपोनेंट हैं। पहला है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट, दूसरा है construction of four mega bridges, और तीसरा है स्पीड कनेक्टिविटी टू पोर्ट्स। अब एक जो इम्पोर्टेंट जो फैक्ट है वो ये है कि दुनिया का सबसे पुराना फंक्शनल लोकोमोटिव, यानी कि सबसे पुराना इंजन जो अभी भी कार्यरत है दुनिया का, वो लोकोमोटिव फेयर क्वीन है भारत का। न सिर्फ ये विश्व का सबसे पुराना इंजन है जो अभी चालू है, बल्कि भारत का भी है। जो विश्व का होगा तो भारत का तो होगा ही होगा, सिंपल सी बात है। और इसे Guinness book of world record में भी शामिल किया गया है इस चीज़ के लिए। कोहरे के समय क्या होता है, अगला पॉइंट है कि कोहरे के समय जब भारतीय रेलवे चलता है तो बहुत चौबीस चौबीस घंटे लेट ट्रेन हो जाती हैं, ट्रेन लेट हो जाती है इतने इतने घंटे। तो इससे पार पाने के लिए इंडियन रेलवे सिस्टम ने एक त्रिनेत्र नाम का एक सिस्टम अपनाया है, त्रिनेत्र सिस्टम यूज़ कर रहा है इंडियन रेलवे। अगला पॉइंट है बुलेट ट्रेन के बारे में। तो बुलेट ट्रेन जो पहली बुलेट ट्रेन चलेगी भारत की, वो मुंबई टू अहमदाबाद ट्रैक पर चलेगी, जिस ट्रैक की लंबाई होगी करीब 508 किलोमीटर, और इस ट्रैक का जो 21 किलोमीटर हिस्सा है वो समुद्र के रास्ते से गुजारा जाएगा, समुद्र के रास्ते से गुजारा जाएगा। पहले मुंबई से अहमदाबाद जाने के लिए हमको साढ़े सात घंटे लगते थे, लेकिन अब इसमें साढ़े पाँच घंटे की कमी आ जाएगी, अर्थात हम मुंबई से अहमदाबाद बुलेट ट्रेन के माध्यम से सिर्फ दो घंटे तक, दो घंटे में ही पहुंच जाएंगे। इसमें जापान की प्रमुख मदद ली जा रही है, यानी ज़्यादातर सबसे ज़्यादा फंडिंग जापान ही कर रहा है। अब देखते हैं कोंकण रेलवे प्रोजेक्ट। दक्षिण भारत की ये प्रमुख रेलवे प्रोजेक्ट है। इस कोंकण रेलवे प्रोजेक्ट के ट्रैक की लंबाई वो 760 किलोमीटर है। इसके माध्यम से महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक जुड़े हुए हैं। यह महाराष्ट्र के रोहा स्टेशन से कर्नाटक के मंगलौर स्टेशन तक जाता है। केरल इससे जुड़ा हुआ नहीं है। कई बार पूछा गया है कोंकण रेलवे प्रोजेक्ट के माध्यम से कौन कौन से राज्य जुड़े हुए हैं, तो केरल नहीं जुड़ा हुआ है। महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक तीन ही जुड़े हुए हैं। हाँ, केरल को इतना फ़ायदा हो सकता है कि सामान की आवाजाही अगर उसे महाराष्ट्र से करनी हो तो इस रेलवे के माध्यम से कर्नाटक तेज़ी से आ जाएगा, फिर कर्नाटक से केरल मंगा लेगा। भारत की पहली मेट्रो ट्रेन इंदिरा गांधी के काल में उन्नीस सौ बहत्तर में स्टार्ट की गई थी और वो कलकत्ता में स्टार्ट की गई थी। कलकत्ता मेट्रो रेलवे भारत की पहली मेट्रो रेलवे है।
भारत की सीएनजी से चलने वाली जो पहली ट्रेन है वो Rewari Rohtak D D E M U services है, जो हरियाणा में है। हरियाणा में है ये ट्रैक। तो वहाँ सबसे पहले सीएनजी ट्रेन चलाई गई, ये सवाल एक बार पूछा गया है, तो इस बात को ध्यान रखें। अगला पॉइंट ये है कि इंडियन रेलवे का बजट अब तो आम बजट में विलय कर दिया गया, उसको मर्ज कर दिया गया है, लेकिन 1921 में एक कमेटी बनाई गई थी, एकवर्थ कमेटी, ब्रिटिश पीरियड में। तो 1921 में कमेटी बनाई गई थी। एकवर्थ कमेटी ने सिफारिश की कि रेलवे बजट अलग होना चाहिए आम बजट से। क्यों? क्योंकि रेलवे पर वो ज़्यादा फोकस करना था उनको, इसलिए उसको अलग बजट की आवश्यकता थी। तो उन्नीस सौ इक्कीस में एक कमेटी बनाई गई थी। 1924 में इसकी कमेटी, कमेटी इस कमेटी की सिफारिश को लागू कर दिया गया और 1924 में पहली बार आम बजट और रेलवे बजट अलग से पास किया गया। लेकिन वित्त वर्ष 2017-18 से ये फिर से एक साथ पास किया जाने लगा है और एक साथ पास करने या इनको दोबारा से मर्ज करने की जो बात कही है वो देवराय कमेटी की सिफारिश पर किया गया है ऐसा, यानी विवेक देवराय कमेटी की सिफारिश पर। भारत में सिक्किम एक ऐसा राज्य है जहां कोई भी अभी रेलवे ट्रैक नहीं है। यहाँ उम्मीद की जाती है कि 2020 तक यहाँ रेलवे ट्रैक हो जाएगा। बाकी सभी भारत के सभी राज्यों में रेलवे ट्रैक है। अभी तक पूर्वोत्तर कुछ राज्यों में नहीं था, लेकिन उनमें से अब सिर्फ सिक्किम ही एक ऐसा है जहां अभी भी नहीं है। सिक्किम में रेलवे ट्रैक बनाने की परियोजना को 2008 में मंजूरी दे दी गई थी और उस परियोजना का नाम है सिवोक रांगपो रेल प्रोजेक्ट। यह पश्चिम बंगाल के नीचे जो सबसे ऊपरी जिला है दार्जिलिंग, दार्जिलिंग को जोड़ेगा और उधर ईस्ट सिक्किम जिले को जोड़ेगा, सिक्किम के को। तो कुल मिलाकर के इस सिवोक रांगपो रेल प्रोजेक्ट के माध्यम से सिक्किम को जोड़ा जाएगा। लेकिन अभी ये कंप्लीट हो पाएगा कि नहीं, ये तो भविष्य की बात है, क्योंकि महामारी ने, कोविड नाइन्टीन ने दुनिया की हाल ख़राब कर रखे हैं। तो The Earth IAS की टीम से आपके लिए इतना ही आज के लिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।